दोस्तों, ओम नमः शिवाय। दोस्तों, अपना रोजाना का राशिफल देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन की बेल को दबा करके सेलेक्ट ऑल कर लें। तो दोस्तों, धनु राशि वालों का 31 मई का दिन खास होगा। इस दिन मां लक्ष्मी की कृपा आप पर बरसेगी, यानी मां लक्ष्मी के आशीर्वाद से धन के भंडार भरे होंगे। 31 मई 2023 इस साल का सबसे बड़ा एकादशी का त्योहार होगा, यानी साल में 24 एकादशी होती हैं और जिनमें सबसे बड़ी एकादशी निर्जला एकादशी होती है। यानी 31 मई को भगवान विष्णु का प्रिय दिन निर्जला एकादशी होगा। इस दिन व्रत करने से धन धान्य में वृद्धि होती है, घर परिवार में खुशियों का आगमन होता है। और इस बार एकादशी का व्रत दो शुभ संयोगों में होगा, यानी एकादशी के दिन सर्वार्थ सिद्धि योग और रवि योग का निर्माण होगा। इस दौरान किए गए कार्य सिद्ध होंगे, समय पर पूरे होंगे और अच्छा फल देने वाले होंगे। रवि योग को सूर्य का अभिष्ट प्राप्त है, इसलिए इस दिन सूर्य की भी पूजा की जाती है और सूर्य आपके छठे भाव में है, यानी सूर्य की कृपा दृष्टि से आपके सभी कार्य समय पर पूरे होंगे और अच्छा फल देने वाले होंगे। साथ ही भगवान विष्णु, भगवान शिव और मां लक्ष्मी की कृपा से आपके धन धान्य में वृद्धि होगी, अटके हुए कार्य पूर्ण होंगे। इस व्रत को रखने से आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी। चंद्रमा आपके एकादश भाव में विराजमान होगा, यानी आय के नए अवसर आपको मिलेंगे, मित्रों का भी सहयोग मिलेगा। चंद्रमा की दृष्टि पंचम भाव पर होगी, तो ऐसे में यह समय छात्रों के लिए बेहद अनुकूल होगा। आपके ज्ञान में वृद्धि होगी, पढ़ाई में मन लगेगा, आपकी जो सोच है वो दूरदृष्टि होगी, ऊर्जा से भरपूर होंगे, प्रेम संबंध मजबूत होंगे। साथ ही संतान की ओर से कोई अच्छी खबर सुनने को मिलेगी, पारिवारिक रिश्ते अच्छे होंगे, दाम्पत्य जीवन जी रहे लोगों को कोई शुभ समाचार प्राप्त होगा। घर में किसी मांगलिक कार्यक्रम का आयोजन हो सकता है, लोगों का आवागमन होगा, जिससे घर का माहौल भी सकारात्मक बना रहेगा। इस दौरान किसी ज्यादा खर्च वाले कार्य में हाथ न डालें, अन्यथा वहां आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है। तो जहां भी निवेश करें, सोच समझकर विचार करके करें। तो ये जो समय होगा धन संपत्ति के मामले में काफी मजबूती देने वाला होगा। पारिवारिक रिश्ते अच्छे होंगे और साथ ही स्वास्थ्य में भी सुधार देखने को मिलेगा। तो ऐसे में मां कृपा आप पर बनी रहेगी, यानी मां लक्ष्मी आपके भंडार भरेगी। तो दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।